संबंधी हैं, पड़ोसी हैं, हमें कहाँ लेके जाते हैं? दवा कर लो, है ना? और उस दवाई के बारे में, उसके गुणदोष के बारे में ना तो उनको पता है, ना जो बीमार है उसको पता है। यहाँ तक कि जो हमें दवाई देने वाले चिकित्सक हैं, उनको भी ये नहीं पता है कि ये अमुक दवाई किस प्रकार से हमारे रोग को दूर करेगी। दवा पे दवा देते जाते और हम लेते जाते, ठीक है ना? अंत में परेशान होके हम क्या करते हैं, अपनी चिकित्सा प्रणाली ही बदल देते हैं। हम कहते हैं फ़ायदा नहीं हो रहा है, चलो अब तो नेचर की ओर से भी इलाज कर लेते हैं, देख लेते हैं। लास्ट रिसोर्ट में नेचर को भी रख लेते हैं, जो प्रकृति उसको लास्ट में रख लेते हैं। और इसका परिणाम क्या होता कि जो रोग छोटा सा बीज था वो बड़ा सा वृक्ष बन जाता। माने कि जो अभी नज़ला जुकाम खांसी आना था, छोटी स्टेज में था, एक्यूट में था, वही बड़ा होके क्या बन जाता है, बहुत बड़ी बीमारी, असाध्य बीमारी। एक तरफ हमने ये बदला, उस दूसरी तरफ हमारी बीमारी का स्वरूप भी बदलता चला गया। सृष्टि का रहस्य, दुनिया में सृष्टि का ये रहस्य है कि अगर लोहे की वस्तु खराब होती है तो उसकी रिपेयरिंग लोहे से होती है, सोने चांदी की खराब हो तो सोने से होती है। मानव शरीर जो स्वयं संचालित है, अपने आप सेल्फ रिपेयरिंग, अपने आप वो फोड़ा फुंसी बनता है। मौका अगर अब आप दें तो अपने आप रिपेयर होता, हमारी गलती से बना और रिपेयरिंग अपने आप होती है। सेल्फ रिपेयरिंग, सेल्फ रिप्रोड्यूसिंग, सब कुछ सेल्फ है। इसके अंदर एक शक्ति है, क्योंकि ये जो नियम है ये शाश्वत है, इटर्नल है, अनुलंघनीय है, अपरिवर्तनीय है, सृष्टि का नियम, ठीक है। तो ये तो हमारी कहानी, जब हमें पता लग गया कि जो चीज़ जिस चीज़ से बनी है, तो क्या हम इतने बेवकूफ़ हैं कि हमें इतना भी नहीं मालूम कि ये हमारा जो स्ट्रक्चर है, ये हमारा जो रथ है, ये किस मटेरियल से बना है, इतना तो मालूम होना चाहिए। तो समझ में आता है कि क्षिति जल पावक गगन समीरा, पंच तत्व मिल बने ही शरीरा। पांच तत्व से शरीर बना है। अब पांच तत्वों में केवल धरती का ही हम दोहन करें, धरती को ही समझें कि यही रोग ठीक करेगा, तो नहीं, इन्हीं का इम्बैलेंस होता है तो हमें रोग आ जाता है। रोग की कहानी तो यही है ना। तो फिर हमें क्या करना है, जैसे अभी आपने किया है, रात को अच्छे विचारों को लेकर सोना है। दिन भर में बड़े ख़राब विचार भी आएंगे, क्योंकि ख़राब विचारों का जो परिवार होता है ना, बहुत बड़ा होता है, है ना। जैसे रावण का परिवार था, बहुत बड़ा था, तो जब नेगेटिव आने लगता है तो बहुत ज़्यादा आता है, मेरी ये बीमारी, मेरा ये दुख, मेरे ही को क्यों, ऐसे क्या, क्यों, कैसे, इन क्वेश्चन की क्यों में हम लग जाते हैं।
तो इन सबसे अलग हटके, वो तो कल की बात हुई ना, जो अभी या अभी के पहले की बात हुई ना, इस मोमेंट में रहना, इस क्षण आपका, इसके पहले आप योगा कर रहे थे, इसी क्षण में अभी आपके कान ये सुनने लग गए, श्रोता बन गए, सुनने लग गए। इस क्षण का आनंद लेना, यही जीवन की निरोगिता की बहुत बड़ी एक कदम है कि जो हुआ है उसको let go करो, फॉरगिव करो, फॉरगेट करो, सबके साथ है। ऐसा नहीं कि हम बता रहे हैं तो हमारे साथ नहीं, हम भी अनुभव के साथ ही बता रहे हैं, हमको भी वो चीज़ करनी पड़ती है, चलना पड़ता है। जब गीता में श्री कृष्ण से अर्जुन ने पूछा कि आप इतना कुछ बता रहे हो, ये तो बहुत कठिन है, नहीं हो सकता बाबा। उन्होंने कहा कि ऐसे करना, ऐसे करना, ऐसे करना, इंद्रियों को, बोले नहीं हो सकता है। तब का क्या उन्होंने उत्तर दिया, हे अर्जुन तू बार बार अभ्यास कर, अभ्यास न तू कौन ते वैराग्य न च गृहते। जब तू अभ्यास करेगा तो तुझे बुराइयों से वैराग्य आ जाएगा, घृणा आ जाएगी, निकल जाएंगी सारी बातें। तो कम से कम पता तो हो कि कब दिन है और तो कब रात है, क्या अच्छा है तो क्या बुरा है। ठीक है, तो रात को बड़ी अच्छी तरीके से विचारधारा को लेके अगर आप सोएंगे तो जैसा सोएंगे वैसा ही जगेंगे। ये तो छोटी सी बात है। हमारा जो दीर्घकालीन ये स्वप्न चल रहा है, जब अंतकाल आता है, मृत्यु आती है ना, तब भी आप जो कुछ भी विचार लेके सोते हो, माने मरते हो, वही विचार के साथ आपका जन्म होता है। उसको अभी अभ्यास करना है, रोज मरना, रोज जीना, रोज शव बनना है, रोज शिव बनना है। सुबह उठ के नहाते हैं ना, क्यों नहाते हैं? क्योंकि शिव बनना है ना, अभी तो शव थे। तो ये परिभाषा के लिए अपने आप से पूछना, दो सेकंड के लिए हर दिन अपने आप को समय देना कि क्या आज हमने किया, सारा दिन में क्या खाया, क्या पिया, कैसे सोए, कैसे बैठे, कैसे व्यवहार किया, कैसे मलत्याग हुआ, कैसे क्या चीज़ हुआ, एक सीन की तरह उसको देखना दिन भर में एक दो सेकंड निकाल के बहुत ज़रूरी है। जब तक आप चेकिंग नहीं करोगे तब तक चेंज कैसे करोगे? चेंज होएगा ही नहीं। अपनी चेकिंग करनी है ना, किसी दूसरे की नहीं करनी, इनकी बैठ के नहीं करनी। अब तक हमने क्या किया, ये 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 ये, अब अपनी बाकी की चार उंगलियां अभी भी बच गई, अब मैं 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 मैं, यहाँ पर मैं मैं करना है, दूसरे को नहीं देखना है। हर दिन जब आप चेंज होएंगे ना तो आपको देखकर लोग चेंज होंगे। और हम क्या कहते हैं, वो नहीं बदल रहा है ना, घर में बहू नहीं बदल रही, बेटा नहीं बदल रहा, पत्नी दुख दे रही है, कोई किसी को दुख कभी दे ही नहीं सकता है। हम लेते हैं, हमें लेने की बहुत आदत है। हम जब लेते हैं, रोग आया तो दुख लिया, किसी ने कुछ बोला तो दुख लिया, खाया पिया तो दुख लिया, लिया, लो मत, गलती हो जाती है, उसको सोचना बंद करो। जैसे आप सोचना बंद करोगे ना तो उसका जो प्रभाव है, डेंसिटी है, वो घटती हुई नज़र आएगी।
फिर जो आपको दुख दे रहे थे ना, आप करके देखना अभ्यास, ये ये प्रैक्टिकल है, वर्कशॉप है, ये करके देखना कि आपको अगर किसी ने टेढ़ा बोल दिया, गलत बोल दिया या आपने गलत खा भी लिया, तो आप उस पर चिंतन मत करना, आप उसको लेना ही नहीं। महात्मा बुद्ध एक बार जा रहे थे, उनको लोग, अच्छे लोगों को लोग गालियाँ भी देते हैं, उनको लोग गालियाँ देने लग गए, तो कुछ नहीं बोले, अपने स्वभाव में शांत और स्थिर रहे। वो व्यक्ति थक के कहने लगा कि आप किस मूर्ति से बने हो, आपको इतना कुछ बोला और आपको असर ही नहीं हुआ। तो बोलते हैं भैया प्यार से बोले, एक बात बताओ, अगर कोई किसी को गिफ्ट देता है, बहन जी हमें अगर गिफ्ट दे दें, हम कहें बहन जी हाथ जोड़ लें, है ना, चाय दे दें या कोई ऐसा गिफ्ट दे दें, हम बोले बहन जी हाथ जोड़ लें, तो गिफ्ट कहाँ रहेगा, मेरे पास तो नहीं आएगा ना गिफ्ट। उन्होंने भी वही कहा, अगर कोई किसी को गिफ्ट दे और कोई ना ले तो वो उस गिफ्ट का क्या होगा? तो बोला वो उसी के पास रहेगा। <laughs> तो बोला मैंने भी नहीं लिया। <laughs> तो हम सब भी ये सब कहानियाँ देखते हैं, पढ़ते हैं, सुनते हैं, लेकिन फिर भी क्या करते हैं, मन के अंदर वही विचार करते हैं, अरे पड़ोसी ने बोल दिया, अरे घर वालों ने बोल दिया, बोल दी दिया, कहाँ गया, पास्ट में गया। आप कहाँ पे अभी हो, प्रेजेंट में हो। तो प्रेजेंट में हमें रहना सीखना है। अब संसार में जितने भी पेड़ पौधे हैं, जीव जंतु हैं, जब परमात्मा ने उनकी संरचना की तो उनके जीवन शैली की भी संरचना करी थी, उनके खाने पीने का भी प्रबंध किया, उनकी डिज़ाइनिंग उस हिसाब से कर दी थी। मनुष्य को जब पैदा किया तो उसको थोड़ी सी छूट दे दी, उसके पास जरा सी बुद्धि ज़्यादा दे दी, क्योंकि पता था कि ये कुछ ना कुछ शैतानी आदत तो करेगा ही, तो वो उन्होंने उसको बुद्धि दे दी। अब उस बुद्धि का आपको सदुपयोग करना है या दुरुपयोग करना, it's the matter of you, ये आपका मैटर बना। आपने देखा, क्योंकि आपको खुली आंखों से देखने की आदत है ना, इन्होंने रंग बिरंगा पहना है, हमें भी रंग बिरंगा पहनना, ये ये खा रहे हैं, इन्हें इन्हें बीमारी हुई है, चलो ये बीमारी है, हमें भी ब्लड प्रेशर हो गया है। तो ये सारी चीज़ें देखा देखी से हम बुराइयों की ओर बढ़ गए, समाज कलयुग में परिवर्तित हो गया, हमारा मन ही काला हो गया, पत्थर बुद्धि हम बन गए, अपनी सोच समझ परख गई। तो कहा ही जाता है जैसा अन्न वैसा मन। आज जानवर हमसे भी अच्छे हैं, अभी भी अच्छे हैं। क्यों? क्योंकि वो अपनी डिज़ाइन को अभी भी पहचान कर रखे हुए हैं, संभाल के रखे हुए हैं। हुँ? आप किसी भी जानवर के आगे, अब गाय आपको दिखे और आप कहो ये चूहा बहुत सुंदर सा दिख रहा है, इसी को इसको आज चलो खिला देते हैं, वो खाएगी कभी नहीं ना। और अगर बिल्ली को हम बोले कि बहुत सुंदर हरी हरी <laughs> घास है, इसके आगे रख देते ये चर लेगी, तो वो नहीं चरेगी ना। और हम क्या करते हैं, अपने से पूछ सब कुछ अभक्ष को भक्ष्य करते हैं, उसके बाद कहते हैं कि मुझे ये तकलीफ़ है। तो तकलीफ़ तो होनी चाहिए ना, ज़ाहिर सी बात है। तो आप यहाँ पर चेक करो कि मेरी तकलीफ़ों के पीछे हमारी वजह क्या है। हमारा सोना, उठना, बैठना, जगना, खाना पीना, यही तो वजह है।
और जब तक आप शरीर में हो, चाहे आपकी अवस्था 80 साल की हो गई है, चाहे जब तक की भी हो गई है, एक दिन मृत्यु के पहले तक भी शरीर के अंदर के जो बाहर वैद्य हैं, अंदर वैद्यनाथ हैं, वैद्यनाथ बैठ के अंदर से वो सफाई, जैसे आप भी कहीं निकलते हो, चाहे आपकी हिम्मत पड़े या ना पड़े, फिर भी आप सोचते हो घर को समेट के ही निकलें। तो मरते वक्त भी इंसान की जो शक्ति अंदर की है वो इसको फिर भी साफ रख के निकलना चाहती है। इसलिए देखा होगा कि कईयों को बहुत सारी लैट्रिन लग जाती है, मरते समय भी हो जाती है ऐसी चीज़ें। लोग कहते हैं ये, ये तो निशानी मरने की है, नहीं, वो सफाई। तो जब सफाई बनती ही है तो हम ये क्यों सोचें कि हम तो इतनी उम्र के हैं, हमारी बीमारी इतनी बड़ी है, इतनी बड़ी है तो क्या हमें इतनी छोटी बनानी है? हम हैं बनाने वाले, मालिक हम हैं, राजा हम हैं। अगर हम ठान लें और दृढ़ता से पकड़ लें तो मनुष्य क्या नहीं कर सकता है। कर सकता है, मानते हो ना? लेकिन क्या चाहिए? दृढ़ता चाहिए, संशय नहीं चाहिए। अब Nature में भी संशय है तो गीता में कहा है संशय बुद्धि विनशंति। संशय अगर आ गया, ऐसे खाने से हम ठीक हो जाएंगे। अब हमने खाने Nature क्योर के हिसाब से ज़िंदगी को हटाकर अपने स्वभाव को समझकर, हमारा स्वभाव आपके कहने से नहीं, आपने जो जो हमें बताया, Nature में भी जो जो हमने सीखा सीखा बाहर से, उन सबको क्या क्या कर दिया, अनलर्न कर दिया, अनलर्न कर दिया। अपने स्वभाव पे अब हम आए। इस साल में हमें लगा कि अपने अब स्वभाव पे आना है। जैसे जानवर, जानवर वृत्ति हमने देखी कि अपने स्वभाव पे आना है। हमारे इसी घर में डॉगी भी है जहाँ से अभी हम आए हैं। मैंने बालकनी का दरवाज़ा खोला तो हमने देखा घर के लोग तो उसको वही खाना देते हैं जो वो खुद खाते हैं। आप बताओ कोई जानवर क्या खाना पका सकता है? नहीं। नमक मिर्च मसाला मिला सकता है? नहीं। कुछ भी तो नहीं कर सकता। जैसा है वैसे ही वो खाता है। जो मांसाहारी है वो मांस वैसे खाते हैं, जो जो और तरीके के शाकाहारी हैं वो शाक वैसे ही खाते हैं। लेकिन जब घर में हम रखते हैं तो उसको अपने जैसा ढाल लेते हैं। तो जैसे ही मैंने बालकनी खोला तो देखा कि वहाँ कबूतर शायद बैठे थे, तो वो डॉगी कबूतर की ओर लपका। हमने इसको रीड किया, ये इसका स्वभाव है, ये इसकी डिज़ाइन है, इसको मारना है, ताज़ा खाना है। घर में रह रहा है फिर भी उसने अपने स्वभाव को अभी भी नहीं छोड़ा है, और हमने अपने स्वभाव को दूसरों को देख देख के छोड़ दिया है। बस यही हमारे दुखों की मेन वजह है। हमारे अंदर की सफाई बिगड़ती जाती है, हर दिन बिगड़ती जाती है और हम बीमार पड़ते जाते हैं। फिर हमें रास्ता नहीं मिलता, क्योंकि आज रास्ता लेकर बहुत सारे लोग निकले हुए हैं। कोई कहता है कि खीरा खाने से नुकसान है, कोई कहता है खीरा खाने से फ़ायदा है। इंसान कहाँ पे जाए, कहाँ जाएंगे आप? अगर कोई कहे फलों में बहुत दवाई है, हम्म, और दूसरा कहता है कि नहीं आपको फल ही खाने हैं चाहे उसमें दवाई है तो भी, तो आप कहाँ जाएंगे? हमें कोई हमें कोई बता सकता है कि आप कहाँ जाएंगे ऐसे में? यदि एक बात को काट रहा है, एक बात को आगे कर रहा है, आप कहाँ जाएंगे?
नहीं समझ में आ रहा है कि हम कहाँ जाएँगे। <laughs> जरा हंसा करो भाई। बीच बीच में देखो, खुराक भी आपको खाते चलनी है। अभी आपको लग रहा है कि आप भूखे बैठे हो, नहीं, हवा खा रहे हो, प्यार खा रहे हो, खुराक खा रहे हो। अब हम आपको उत्तर देते हैं कि आप कहाँ जाओगे। यदि हम आपको कहें इधर चलो, दूसरा कहे इधर मत चलो, तो आप तो बीच में त्रिशंकु की तरह हो, कहाँ जाओगे? आप अपने स्वभाव में जाओगे, आप अपने अपने डिज़ाइन में जाओगे। डिज़ाइन माने जो ये चीज़ तो बाहर से हमारे ऊपर लादी गई है। बच्चे को जब आया था, किसने बताया कि तुम्हारा जो भूख शांत करने का तरीका ये है? किसी ने नहीं बताया। उसके भूख शांत करने के तरीके का परमात्मा ने प्रबंध करा था और उसको लगातार अगर देखा जाए तो साल भर उसी एक आहार पर अपनी भूख शांत कर सकता है, है ना? एक ही आहार ना। उसके बाद उसके घर वाले उसको सिखाते हैं कि वो तो कहता है हमें अपनी चीज़ चाहिए, अपना आहार चाहिए। बच्चा तो यही चाहता है। उसे आप शुरू में ही खाना खाना जब शुरू होता है, केला दे दो, अंगूर दे दो, फल दे दो, वो शौक से खाएगा। लेकिन आप कहते हो नहीं, इससे नहीं तुम्हारी ग्रोथ होगी, तुम्हें तो रोटी भी खाना है, तुम्हें तो चावल भी खाना है, तुम्हें तो ये भी खाना है, तुम्हें तो दूध भी पीना है, तुम्हें तो वो भी करना है। अब हो गई भरमार, है ना? तो ये अब उसको भूख है कि नहीं है, हम उसको ज़बरदस्ती खिलाते हैं। तो बिना भूख खाना खाने की बीमारी पूरे विश्व में क्या हो गई है, एक एक छूत की बीमारी की तरह फैली हुई है। हम खाना इसलिए खाते हैं कि अगर हम खाना नहीं खाएंगे तो ताकत नहीं आएगी, लेकिन दूसरी बात नहीं समझते कि खाना पचेगा कि नहीं। ये पचेगा वही जो आपके लिए परमात्मा ने तैयार किया है, जिसको आपको तैयार करने की ज़रूरत नहीं है। मैं अपने मुद्दे पे ही आप आ रही हूँ और आप इसको समझते चलो, समझते चलो, फिर मेन बात समझ जाओगे। जो भगवान की रसोई में पका है, जो भगवान ने पकाया है, जिसको आपको अपनी मानव की रसोई में पकाना ही नहीं है, केवल भूख लगने पर खाना है, केवल भूख लगने पर खाना है। भगवान ने आपके आने से पहले ही हमारे पूर्वज तैयार किए। पूर्वज कौन है? ये सारे पेड़ पौधे, वृक्ष, फलों के बगीचे। आप मानते हो इस बात को? तैयार किए कि नहीं किए? आप पहले आए या पहले पेड़ पौधे हरियाली आई? तो हमारे कौन हुए? पूर्वज हुए। हम इनकी कटाई छटाई कर देते हैं बिल्डिंग बनाकर पैसा कमाने के लिए। ज़रा भी दर्द नहीं होता। जिनसे ही हमें जीवन मिला उनकी ही हम कटाई छटाई करके उनको किनारे करते हैं। तो वृक्षारोपण, पर्यावरण की भी सुरक्षा हमको करनी है। तो जब भगवान ने हमारे लिए ये डिज़ाइन किया तो उन्होंने उसके अंदर सब कुछ डाल दिया, प्रोटीन भी डाली, ये भी डाली कि हमारे बच्चे ब्लड शुगर में ना फंसें, बीपी में ना फंसें, अर्थराइटिस में ना फंसें, इसको खाएं, इसके अच्छे अच्छे कलर को देखें, ऐसे देखें। जानवर ऐसे देखता है, जानवर कहाँ देखता है? नीचे देखता है ना घास वास को, वो है उसका, उसका सर ऐसे बना हुआ है, हमारा सर ऐसे बना है, ऐसे देखने के लिए। हमने आंखों से देखा, अरे आम लटका हुआ है, इधर हमने देखा, अरे गेहूँ की खेती भी है, चावल की खेती भी है, और भी चीज़ें ज़मीन पे भी लगी हुई हैं। फिर भी हम यहाँ से निकल रहे हैं, हमारी निगाह इधर ज़्यादा ना जाके उधर ही जाएगी, जाएगी कि नहीं? और हमें भूख भी लगी हुई है। अब पेड़ तो बहुत ऊंचे लगे हैं, हमें तो आम दिख रहे हैं, हम कैसे उसको पाएँ? हम कोशिश करेंगे कि कुछ ईंटा मारें या चढ़ जाएं, लेकिन नीचे लगे हुए गेहूं को, चावल को और चीज़ों को, दालों को, वो बड़ी हरियाली में लग रहे हैं, ललहा रहे हैं, फिर भी अंदर का स्वभाव क्या कहेगा, क्या खाने को बोलेगा? अगर आपको खाना हो, चॉइस है, तो क्या खाओगे आप?
आम खाएंगे।
फल ही खाओगे। आम अगर लटके हैं, आम खाओगे, या सुंदर का गेहूं फैला है या और कुछ फैला है उनको खाओगे, या वो बादाम लगा हुआ है या तिल का पेड़ लगा है, फ्लैक्सीड लगी है, जो जो आप खाते हो, मतलब वो ऐसे ही तो आता है ना। तो अब सिद्ध हो गया कि हमारे खाने के लिए परमात्मा ने बगीचे लगाए थे। हम जंगलों में थे, हम ऊपर चढ़ते थे, तोड़ते थे, पेट भर जाता था, खा लेते थे। अब अगर हम फल खाएं तो फल खाने में आज के समय में जैसे अभी हम बोलेंगे फल खाना है, तो आपका प्रश्न तुरंत निकल आएगा कि फल के अंदर तो बहुत दवाइयाँ हैं। फिर दूसरा प्रश्न आ जाएगा, फल से हमारा पेट नहीं भरेगा। तीसरा प्रश्न आ जाएगा कि फलों में क्या हमें सब कुछ मिल जाएगा? कौन सा सब कुछ चीज़ चाहिए? कौन जानवर सोचता है कि हमें विटामिन मिल रहा है, कि ये मिल रहा है, कि वो मिल रहा है? जब फल बने हैं मौसम के तो उनके अंदर सब कुछ भर दिया गया है। प्रोटीन, अमीनो एसिड भर दी गई, ग्लूकोज शरीर को चलाने के लिए चाहिए, ग्लूकोज भर दिया गया। जो आप पका कर मानव की रसोई में रोटी, चावल, दाल का व्यापार फैलाए हो, घरों में और बाहर में खा रहे हो, उसको भी खाने के बाद मिलता क्या है आपको? वही शर्करा मिलती है, वही ग्लूकोज मिलता है। उसी ग्लूकोज से आपका ये शरीर चलता है जो आप बोल पा रहे हो। ग्लूकोज ही मिलता है और कुछ नहीं मिलता है। लेकिन वो ग्लूकोज टूट फूट मेहनत करके, जैसे आप बहुत मेहनत करके मार्केट में दुकान चलाओ और थोड़ी मेहनत करके मार्केट में दुकान चलाओ, फ़र्क है कि नहीं है? खुशी किस में होगी? थोड़ी में ही होगी ना। तो भगवान ने कहा ये बच्चे मेरे बेचारे दिन भर खेलें, कूदें, दौड़े, भागें, और जब इनको भूख लगे मेहनत ना करनी पड़े। आज हमारी बहनों का सारा दिन रसोई में निकल जाता है, निकलता है कि नहीं निकलता है? पसीने हो चाहे जाड़ा हो गर्मी हो, उनको रसोई में बिताना जो बिल्कुल बेकार है। सारी बीमारियां हमारे गुरुजी कहते थे कि किचन से ही आती हैं, किचन से आती हैं। उन दिनों हमें भी समझ में नहीं आता था, क्योंकि हम कंडीशनिंग थी, हमारी कंडीशनिंग की गई है ना कि पका हुआ नहीं खाओगे, रोटी दाल चावल नहीं खाओगे, खाओ, लेकिन वो हमारे लिए है नहीं, उसके लिए हम डिज़ाइन नहीं हैं। अब ये जो मैं बता रही हूँ अब की बार, तो ये मैं अपने अनुभव से बता रही हूँ पूरा, कि कम से कम आप अपना आहार।